साहिबगंज में 1000 करोड़ रुपए के अवैध खनन मामले की जांच ED कर रही है। इसके तहत ही झारखंड पुलिस के DSP pramodh mishra से बरहरवा टोल प्लाजा मामले के पूछताछ सोमवार को की गई। हालांकि पूछताछ में वह बहुत संतोषजनक जवाब नहीं दे पाए, लेकिन इस दौरान उन्होंने स्वीकार किया कि अवैध खनन के मुख्य आरोपी pankaj mishra से pramodh mishra ने न्यायिक हिरासत के दौरान रिम्स में 5 बार मुलाकात की थी। DSP pramodh mishra ED ने सोमवार को कई घंटे पूछताछ की। उन्होंने अधिकारियों को यह भी बताया कि न्यायिक हिरासत के दौरान pankaj mishra ने कई बार फोन पर उनकी बातचीत भी हुई थी। 5 बार pankaj mishra ने उन्हें बुलाया, वह मिलने रिम्स गए थे। बता दें कि pankaj mishra से मुलाकात करने के मामले में अब ED DSP pramodh mishra के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज करने की अनुशंसा सरकार और रांची पुलिस को करेगा। कल ED अधिकारियों ने यह भी पूछा कि बरहरवा टोल प्लाजा मामले में शिकायतकर्ता शंभू नंदन कुमार के एफआईआर दर्ज कराने के 24 घंटे के भीतर मंत्री आलमगीर आलम और pankaj mishra को कैसे क्लीन चिट मिली, इसका वह संतोषजनक जवाब नहीं दे सके। ED ने DSP को यह भी बताने के लिए कहा कि उन्होंने उनके खिलाफ डिजिटल सबूतों की जांच क्यों नहीं की। क्या आलमगीर आलम और pankaj mishra को क्लीन चिट देने का कोई दबाव था? अब ED ने DSP से उनके व्यक्तिगत और पैतृक संपत्तियों के साथ साथ परिवार के सदस्यों और उनकी आय का विवरण भी मांगा है।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।